हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार दर्शकों, तहे दिल से स्वागत है आप सभी का हमारे बेहद खास प्रोग्राम jyotish gyan में। मैं हूं आपके साथ मोनिका ग्रोवर। दर्शकों, आज भी हम आपको बताएंगे राशि अनुसार वो उपाय जो फरवरी मंथ को बेहतर बना देंगे, खूबसूरत बना देंगे। तो विशेष प्रकार के उपाय आपको बताए जाएंगे, लेकिन उससे पहले स्वागत करते हैं the famous palmist, astrologer and vastu expert professor Dharmendra Sharma ji का। नमस्कार सर।
नमस्कार
सर, बात करेंगे आज कुम्भ राशि के लिए। कुम्भ राशि के जातक फरवरी मंथ को बेहतर बनाने के लिए अपनी राशि अनुसार क्या उपाय अपनाएं, जानना चाहेंगे।
जी। आइए दर्शकों, बात करते हैं कुम्भ राशि। राशियों में ग्यारहवां स्थान रखती है और ग्यारह का जो अंक होता है वो बड़ा अपने आप में मित्रता वाला अंक होता है, यानी कि one plus one is equal to two. ग्यारहवें नंबर की आपकी राशि है और वास्तव में आपके अंदर इतना प्रेम होता है, जिनकी ये कुम्भ राशि है, वायदे में ये अपनी जान दे दें किसी को, इतना वायदे के ये लोग सच्चे होते हैं और बड़ा रूल रेगुलेशन फॉलो करने वाले लोग होते हैं। बड़ा मतलब कहने का भाव कि बड़ा स्टेप बाय स्टेप जीवन को जीना, सिद्धांतिक तरीकों से जीवन को जीना। हालांकि पांचों उंगली एक साथ नहीं होती, लेकिन अमूमन इस राशि की ये विशेषता होती है। अब जिनकी ये राशि है, जिस समय आप पैदा हुए उस वक्त चंद्रमा कुम्भ राशि में थे तो आपकी कुम्भ राशि हो गई जन्म की। लेकिन जिनको पुकारते नाम से जाना जाता हो, जैसे जिनका नाम एस अक्षर से प्रारंभ होता हो, या और भी इसके एक दो अक्षर होते हैं, आपको मालूम ही है, तो जिन लोगों को पुकारते नाम के हिसाब से कुम्भ राशि बनता है वो लोग भी ये उपाय करें। फैब महीने के उपाय बड़े कीमती हैं। दिए की आखिरी बूंद भी अंधेरे से लड़ती है, मालूम है आपको। हमें भी जीवन में हर क्षण ये प्रयत्न करना है कि हमें आगे बढ़ना है और हमें कुछ अच्छा करना है, है ना। ये संसार नश्वर है, एक ना एक दिन सबकी बारी आती है और इस संसार से सब विदा और जुदा हो जाते हैं। लेकिन किसने क्या अच्छा किया, किसने जीवन को बखूबी जिया, ये भी एक अलग बात होती है। इसलिए मेरे दर्शकों, ज्योतिष में आप विश्वास करते हैं नहीं करते हैं, डिपेंड ऑन you. उपाय में विश्वास करते हैं नहीं करते हैं, ये आप जानें। लेकिन मेरा एक फ़र्ज़ है बीइंग ए एस्ट्रोलॉजर कि मैं आपको हर महीने के कुछ ना कुछ बढ़िया उपाय देता रहूँगा और आप करते रहिए। कई बार आपको ये भी लगता है कि शर्मा जी हम चार महीने से उपाय कर रहे हैं, हमें लाभ नहीं हुआ। हम छः महीने से इस व्रत को रखे हैं, हमें लाभ नहीं हुआ। तो कई बार लाभ हमारी कमी की वजह से भी नहीं होता। टैबलेट खानी कौन सी है, खा कौन सी रहे हैं, गाड़ी रास्ते पर किस पर जानी है, जाना जयपुर है और हम किसी और रास्ते को निकल गए। तो इसीलिए अगर मार्ग भटक जाएं तो फिर भटकाव आ जाता है। उपाय से कैसे लाभ लें, सही से उपाय कैसे करने चाहिए, उपाय से लाभ क्यों नहीं मिलता, इस प्रकार की कुछ विशेषताएं और कुछ ऐसे विशेष विशेषांक आप हमें YouTube पर सर्च करके उन सब चीज़ों को भी देख सकते हैं। वो सारे एपिसोड हमने बनाए हैं। खैर, आपकी राशि कुंभ है। आपकी राशि के स्वामी कौन है? शनि है। नॉर्थ इंडिया में ठंडी का आलम है, बर्फ़ गिर रही है, बहुत जगह ऐसी इलाके भी हैं और पानी में बहुत शीतलता है। और ऐसी स्थिति में शनि देव आपसे जुड़े हैं, आप क्या गजब का उपाय करें। बाहर के मुल्कों में भी हमारा कार्यक्रम बहुत जगह देखा जाता है। ऐसे बाहर के बहुत मुल्क हैं जहाँ बहुत ठंड होती है। एक उपाय अगर संभव हो जाए तो आप ज़रूर कीजिएगा। क्या? आप कहीं पर भी कच्चे कोयले अग्नि के लिए, हाथ तापने के लिए, शरीर को गर्माइश देने के लिए, जहाँ भट्टी जलती है, किसी को भी डोनेट करें। जितनी आपके पास पॉकेट है, किसी धर्म स्थान में दीजिए, किसी ऐसे नीडी लोगों को दीजिए, ऐसा कोई काला वस्त्र दान कीजिए, ठंडी के समय में लाभ मिले। देखो, हम सब कपड़े पहन लेते हैं बहुत अच्छे अच्छे से, और हमें कुछ देना आना चाहिए। एक हमने एपिसोड बनाया था कि देना आना चाहिए, आप उसको सुनिएगा कभी, आपको बहुत अच्छा लगेगा। दूसरी बात, लकड़ी दान कर सकते हैं, या कच्चा कोयला, या हार्ड कोक आता है, हार्ड कोयल कोयला कोयला आता है, उसको भी हम कहीं दे सकते हैं। एक उपाय तो शनि का ये हुआ, और ये उपाय आपको दो या तीन शनिवार करना है, इससे बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। किसी धर्म स्थान में या किसी ऐसी जगह जहाँ भोजन बनता हो, भोजनालय में आप गैस से संबंधित कोई भी चीज़ दान कर सकते हैं, लाइक स्टोव दे सकते हैं आप, चूल्हा दे सकते हैं आप, वो ताकि अन्न पकाने के काम आता है। कोई भी लोहे से संबंधित पात्र दे सकते हैं जो वहाँ अन्न पकाने के काम आता है, बनाने के काम आता है। और दूसरी बात, एक चीज़ आपको और बता देते हैं, आपके बहुत काम आएगी। ख़ास तौर से बहुत लोगों के पैरों में दर्द बहुत रहता है, बहुत लोग इस बीमारी से परेशान हैं, तो ऐसी स्थिति में आप लोग माल कांगनी का तेल डोनेट कर सकते हैं। माल कांगनी का तेल जो होता है ये घुटनों के दर्द के लिए लाइक पैनासिया ऐसा कार्य करता है। तो आप माल कांगनी का तेल, और इसको यूज़ कैसे किया जाता है, इसके दो चार ड्रॉप रात को घुटने पर डाले जाते हैं और उसको फिर हल्का हल्का मालिश करके आप सो जाएं। जिनको दर्द रहता स्वयं भी इस दवा को यूज़ कर सकते हैं। देसी दवाई है, जहाँ देसी जड़ी बूटियाँ मिलती है वहाँ मिल जाती है, किसी को दे भी सकते हैं। छाता, छतरी किसी को दे सकते हैं। और एक उपाय और, शीशा, आईना, किसी धर्म स्थान में शीशा लगवा सकते हैं। विंडो टूटी हुई हो वहाँ आप शीशा लगवा सकते हैं। कहीं ऐसे विंडो की आवश्यकता हो वहाँ लगा सकते हैं। कोई चैरिटेबल जगह है, कोई ऐसा स्थान है जहाँ ग्लास लगने की आवश्यकता है, एल्यूमिनियम लगने की आवश्यकता है, लोहे की कोई ग्रिल लगने की आवश्यकता है, आप अपने पैसे से लगवा सकते हैं। दूसरी बात, शनि का बीजात्मक मंत्र आप ज़रूर पढ़ें। ओम शम शनिश्चराय नमः, चाहे इसको पाँच मिनट पढ़ें या इसको सत्तर बार पढ़ें या वन ज़ीरो एट टाइम पढ़ें, एक माला पढ़ें, दो या तीन शनिवार। इन उपायों में से जो भी आपको लगे सहज और अच्छा, उसे जनाब कीजिएगा। और यदि आज का समय ऐसा है, किसी को कुछ देते हैं लोग शक कर लेते हैं, पता नहीं क्या आप हमारे ऊपर जादू टोना कर रहे हैं, आप अपने घर से बाहर बैठ जाएं अगर आपका माहौल ऐसा है तो, और वहाँ कच्चे कोयले जला लें या लकड़ी जला लें शनिवार की रात को, ताकि लोगों के हाथ तापने के भी काम आए। सबसे मिलिए, खुश होइए। और इस चीज़ को भी आप कर सकते हैं। लकड़ी का दान करना भी महादान माना जाता है, और ख़ासतौर से अग्नि जब प्रवेश उसमें करती है तो उससे और भी लाभ मिलते हैं। मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल आप कहीं डोनेट कर सकते हैं, मे बी सत्तर ग्राम, सत्तर ग्राम या सात सौ ग्राम।
आप सरसों का तेल भी कहीं दे सकते हैं। तो दर्शकों, जिनकी कुंभ राशि है और इन उपायों में से जो भी आपको लगे कि मैं भाई छाता दे सकता हूँ, मैं ग्लास शीशा दे सकता हूँ, मैं काजल की डिब्बी किसी को दे सकता हूँ, मैं उस दिन कोई ब्लैक कपड़ा अंदर से पहन सकता हूँ, किसी को ब्लैक गर्म कपड़ा दे सकता हूँ, या आ, मैं अग्नि जला करके लोगों की मदद कर सकता हूँ, गर्माइश आ जाए जहाँ ठंडी के इलाके हैं, कच्चा कोयला मैं दे सकता हूँ। तो जो भी आपको लगे कि I can do, उस चीज़ को आप कर लेना। आप किसी भी धर्म से जुड़े हों, आप ज़रूर कीजिएगा। और ज़रूरी नहीं आप बहुत ज़्यादा करें, एक या दो शनिवार ऐसा कर लीजिएगा। और एक लास्ट उपाय, किसी भी मजहब से आप जुड़े हों, शनिवार की सुबह सबसे पहले शीशा देखिए आप, आईना देखिए आप, बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। शनिवार की सुबह आईना देखें, शीशा देखें, और ऐसा तीन या चार शनिवार हम कर सकते हैं। उम्र भर भी कर सकते हैं। जिनकी कुंभ राशि है, शनिवार के दिन आदत डाल लें, आईना सबसे पहले उठते ही देखा करें। हालांकि हाथ की लाइनें देखी जाती हैं, ऐसे भी कर सकते हैं, पहले हाथ की लाइनें देख लें, फिर आप शीशा देख लें। लेकिन ये अगर उपाय की हम बात करें तो जिनकी कुंभ राशि है उनको उठते ही सबसे पहले शीशा देखना चाहिए। कहते हैं भगवान श्री कृष्ण भी सुबह उठते ही पहले आईना देखते थे। अब देखो भाई, देख लें तो अच्छी बात है। तो आज जो मैंने उपाय बताए हैं ज़रूर करें। और एक लास्ट उपाय चलते चलते, गरम मसाला भी शनि के रूप में माना जाता है, यानी कि आपकी राशि के दान में माना जाता है। किसी भी तरह का कोई मसाला हो या गरम मसाला हो, उस दिन परचेज करके ज़रूर लाएं। बाय the way kitchen में सबकी ज़रूरत पड़ती है, ख़ासतौर से महिलाओं को तो पता ही होता है। तो आपको किचन में ख़त्म तो हो ही जाता, आज नहीं होगा कल हो जाएगा। तो छोटा मोटा कोई गरम मसाले का पैकेट उस दिन परचेज करके घर में ज़रूर लाएं। ये रामबाण और आखिरी उपाय, ऐसा एक शनिवारी कर लें, आपके लिए बहुत है। उम्मीद करता हूँ जिनकी कुंभ राशि है, फेब के महीने के उपाय आपको लाभान्वित करेंगे और इनसे आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। जी।
तो फरवरी के मंथ को उत्तम बनाने के लिए, खूबसूरत बनाने के लिए कुंभ राशि के जातक अपनी राशि अनुसार क्या उपाय अपनाएं, आपने जाना, जरूर अपनाइएगा। बाकी यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आप शर्मा जी का मार्गदर्शन प्राप्त करना चाहते हैं, उनसे व्यक्तिगत तौर पर मुलाकात करना चाहते हैं, तो आप संस्थान में कांटेक्ट कर सकते हैं और पर्सनल अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। या वो लोग जो कहीं दूर दराज रहते हैं, मुलाकात नहीं कर पा रहे किसी ना किसी रीजन से, तो ऐसे में वो कॉल अपॉइंटमेंट ले लें। कॉन्टैक्ट करने का समय रहेगा सुबह दस बजे से लेकर शाम के छह बजे के बीच में। अब चलने की दीजिए इजाजत, नमस्कार।
और हम लोग आपका प्रोग्राम शुरू ही किया था अभी देखना, क्योंकि हम लोग बाहर से अभी साहिबाबाद ट्रांसफ़र हुए हैं। तो उसके बाद ऐसे ही एक दिन बैठी हुई थी, मेरी बेटी भी बैठी हुई थी।
उस टाइम उस टाइम उसके बाद जॉब नहीं थी। थोड़ा टाइम उसने जॉब छोड़ी, मैंने एकदम से बोला उसको कि तुम ये लगाओ फ़ोन, और पहली बारी में ही उसका आपके साथ फ़ोन लग गया। पहली बार ही उसका फ़ोन लगा और आपने कहा कि उसको बहुत अच्छी नौकरी मिलेगी, और थोड़े दिन बाद ही उसको बहुत अच्छी नौकरी मिल गई और वो बहुत अच्छी नौकरी कर रही है। धन्यवाद बहुत इसके लिए।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना न भूलें।